लॉस बाय फायर भी हो गया। अब आ जाइए कॉमन डेट्स, ठीक है। सबसे पहले समझ लेते हैं सर कॉमन डेट्स क्या है, फिर तो समझ में ही आ जाएगा। कॉमन डेट्स, और आज जितने एडजस्टमेंट मैं करा रहा हूं ना, ये एडजस्टमेंट 11वीं क्लास में नहीं था। कुछ बच्चों का मानना होता है कि final account बिल्कुल 11वीं जैसा होता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो अभी ये एडजस्टमेंट कर रहे हो ये 11th में नहीं था, और इसमें से एक एडजस्टमेंट एग्जाम में पूछा जाता है, क्वेश्चन में अटैच होगा। आप लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर उठाओ, इसमें से एक एडजस्टमेंट आपको मिल जाएगा इस टाइप का। कॉमन डेट, मैंने क्या लिख दिया, ये कमेंट लिख दिया मैंने, कॉमन डेट्स, ठीक है। अब सर कॉमन डेट्स क्या होता है, कई बार ना हम ना एक ही व्यक्ति को सो सामान खरीदते भी हैं और कई बार हम उसको बेच भी देते हैं, खरीदते भी और कई बार। अब मैं एक एग्जांपल लेता हूं, सपोज करो किसान की बात करते हैं। किसान क्या करता है, गन्ना को उगाता है और वो सारा का सारा जो गन्ना है वो एक शुगर मिल यानी चीनी के मिल को बेच देता है, ठीक है। तो अगर मैं किसान की बात करता हूं तो एक फार्मर है यानी किसान, तो भैया वो भी वो व्यापारी है, वो पहले खेती करता है, फिर उसको पूरे तरीके से बनाता है, फिर उसको बेचता है, तो वो भी क्या एक बिजनेसमैन है। वो अलग बात है कि बिजनेस के अंदर आ, मतलब कि इंडिया के अंदर किसान को बिजनेस के तरीके से ट्रीट नहीं किया जाता, लेकिन लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जो कि बहुत बिजनेसमैन होते हैं। तो किसान के अंदर क्या है आपका, देखा जाए तो मान लेते हैं इसका बिजनेस है और इसके बैलेंस शीट को भी बना देता हूं मैं एक, थोड़े से टाइम के लिए बैलेंस शीट भी बना देते हैं, मेनली बैलेंस शीट पे फर्क पड़ेगा इसके। चलिए, इसके बैलेंस शीट में डेटर है और इस किसान ने पता ही क्या करा, सामान बेचा है किसी फैक्ट्री को। अब शुगर मिल बहुत सारे हैं, बजाज हिंदुस्तान है, धामपुर शुगर है, बहुत सारी कंपनीज होते हैं। तो मैं मान लेता हूं कि फैक्ट्री जहां पे कि चीनी बनाया जाता है उसको बेचा है। अब इस फैक्ट्री का भी बैलेंस शीट बना देते हैं।
अब मान लेते हैं पहले से इसका पचास हजार रुपए था डेटर किसान का, और पहले से ही इसका क्रेडिटर मान लेते हैं चालीस हजार था पुराना, ठीक है, और पहले से ही इसका डेटर भी है कुछ, मान लेते हैं एक लाख का था, कहीं से होगा इसका डेटर, और किसान का भी क्रेडिटर किसी को पैसे देने थे, मान लेते हैं कि पाँच हजार रुपए या मान लेते हैं बीस हजार रुपए, ठीक है। अब जो इसने सामान बेचा है ना इनको, वो सामान बेचा है सपोज करते हैं, मैं एग्जांपल ले लेता हूँ दस हजार का। तो जैसे ही किसान ने दस हजार का सामान बेचा है, और कैसे बेचा है पता है, उधार। तो जो फार्मर है, किसान है, अपना डेटर बुक करेगा क्योंकि उधार बेचा है, वो अपने डेटर लिखेगा, प्लस सेल्स किया उसने उधार में, और कितने रुपए, दस हजार, तो वो कितना आ जाएगा यहाँ पे। और जो फैक्ट्री है वो अपना क्या लिखेगा, इसने खरीदा है, क्रेडिटर लिखेगा, परचेज दस हजार, दैट इज पचास हजार। पहले ये देखो सिंपल सा पॉइंट है ये। कुछ टाइम के बाद मान लेते हैं किसान जो हमारा फार्मर है, उस फार्मर को अपनी बेटी की शादी करनी है, अपनी डॉटर की शादी करनी है, अपने डॉटर की। तो उसके लिए वो क्या करेगा कि जो शादी के अंदर, मैरिज के अंदर इसको अपनी डॉटर की जो शादी करनी है वहाँ पे उसको चीनी की जरूरत पड़ेगी, पड़ेगी उसको तो। और उसे पता है कि भाई बाहर से लूँगा तो मुझे पचास रुपए किलो मिलेगा, चालीस रुपए किलो मिलेगा, और मेरे फैक्ट्री में देता हूँ, मेरे से करता है तो वो डायरेक्ट इसी से भी ले सकता है। फैक्ट्री को बोलेगा भाई गन्ना दे रहा हूँ मैं, आ, पचास किलो चीनी तैयार रखना, मुझे जरूरत पड़ेगा। और फैक्ट्री वाला जो इसको देगा वो कम मार्जिन प्रॉफिट कमा के देगा, ठीक है, वो मान लेते हैं तीस रुपए केजी देगा, तो किसान इसी से खरीदेगा। समझ रहे हो बात? तो अब क्या करेगा फैक्ट्री वाले ने इसको चीनी बेच दिया एक तरीके से, समझ रहे हो ना बात, इसको चीनी क्या करा, बेच दिया एक तरीके से। चीनी कितना बेचा है इसको, मान लेते हैं आठ हजार रुपए का चीनी बेचा इसको। जैसे ही इसको चीनी बेचा तो ये क्या करेगा, अपना डेटर बढ़ा लेगा क्योंकि ये बेच रहा है, ये इसने, हाँ बिल्कुल, तो ये क्या करेगा, अपना डेटर बढ़ा लेगा और डेटर में लिख देगा सेल आठ हजार, यानी इसका टोटल अब एक लाख आठ हजार का डेटर है, है कि नहीं। और इसका क्या बढ़ जाएगा क्योंकि खरीदा है इसने, मैं एग्जाम्पल के लिए ले रहा हूँ, तो इसने परचेज किया है कितने का, आठ, इसका टोटल हो गया अब देखो ये दोनों आपस में डेटर क्रेडिटर हो गए। ये क्या इसको डेटर मान रहा है? मान रहा है। क्या ये इसको क्रेडिटर मान रहा है? मान रहा है। इसको बोलते हैं कॉमन डेट, यानी कॉमन ही हो गया, एक ही व्यक्ति को देना भी है और एक ही व्यक्ति से लेना भी है। तो यहाँ पे होना क्या चाहिए, इसको जाना चाहिए इसके पास और बोलना चाहिए ला भाई मेरे दस हजार रुपए दे, और फिर ये इसके पास आएगा, ये बोलेगा ला भाई मेरे आठ हजार रुपए ले दे, या फिर अल्टीमेटली ये कॉमन एक बोले कि भाई देख, किसान बोलेगा मुझे तेरे से दस हजार लेने हैं और तुझे आठ देने हैं, तो एक काम कर दो हजार दे दे, बात खत्म कर, सेटलमेंट हो जाएगा ना दो हजार, तो कॉमन डेट सेटल होगा। तो इसका मतलब हम अगर बिजनेस की बात करते हैं, फैक्ट्री की अकाउंटिंग कर रहे हैं, किसान की नहीं कर रहे, फिलहाल फैक्ट्री की कर रहे हैं, तो फैक्ट्री का डेटर घट जाएगा कितने से, सेटलमेंट आठ हजार से, और फैक्ट्री का क्रेडिटर भी घट जाएगा कितने से, आठ हजार से, क्योंकि जो किसान है सेटल करेगा तो किसान का सेटलमेंट होगा, तो इसने किसान का दस हजार रुपए इसमें एड ऑन किया हुआ है, लेकिन इसने बेचा कितने का था किसान को, आठ का, तो यहाँ पे सेटलमेंट हो जाएगा कितने का, और जो डेटर था इसने किसान से कितने लेने थे पैसे, आठ, इसको कितने लेने थे आठ, इसने सामान देखो बेचा आठ का है तो कितने लेने थे आठ का, तो इसका डेटर भी घट जाएगा कितने का, दोनों तरफ से आठ आठ हजार माइनस हो जाएगा। अब इसके क्रेडिटर में दो हजार पेंडिंग रह जाएँगे, तो वो दे देगा ना बाद में, उसका सोचना नहीं है। समझ में आ रही है बात आपको? पहले ये देखो, समझ में आ रहा है आपको यहाँ पे? अब मैं इसका थोड़ा सा अमाउंट बदल देता हूँ, आपका और भी जो डाउट है वो क्लियर कर देता हूँ। मैं कर देता हूँ आठ का बेचा दस का खरीदा, ऐसे करते हैं क्या? या मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा अमाउंट चेंज कर रहा हूँ, इसे व्हाइट कलर से करूंगा मैं, और आप ध्यान देना। मैंने जो बेचा है ना वो बेचा है मैंने पंद्रह हजार का, ठीक है, और जो खरीदा है वो खरीदा है बीस हजार का, उल्टा कर दिया थोड़ा सा, पहले इधर ज्यादा इधर कम था, अब इधर ज्यादा इधर कम कर दिया। अब जब, अब इसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, इसने खरीदा कितने का है और बेचा कितने का है, अब सेटलमेंट कितने का हो सकता है, पांच हजार रुपए इसको लेने या देने हैं, इसने बेचा है पांच लेने हैं, यानी कितने का सेटलमेंट हो गया, पंद्रह का। तो अब ये क्या करेगा, क्योंकि इसको देने कितने थे पंद्रह, तो अपना क्रेडिटर पंद्रह का माइनस कर देगा, और लेने कितने थे इससे? 20। लेने कितने थे? 20, लेकिन 15 सेटलमेंट हो रहा है तो डेटर भी कितना माइनस हो जाएगा, क्योंकि जो इसके डेटर में 20,000 रुपए शो होगा, 15 माइनस करूँगा तो इसका डेटर ऑटोमेटिकली कितना बच जाएगा, समझ रहे हो बात? तो दोनों ही सिचुएशन में एक चीज पता है कॉमन देखोगे, वैसे समझने में कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, कॉमन देखोगे कि इन दोनों में से कम अमाउंट कौन सा था, तो 15 इधर भी माइनस किया, इधर भी माइनस किया। इन दोनों में कॉमन अमाउंट क्या था, कम, आठ, आठ, उसमें इधर भी माइनस इधर भी माइनस। तो जब कभी भी एक ही व्यक्ति से खरीदा या बेचा जाता है और दोनों अमाउंट दे, तो जो दोनों में से कम होगा दोनों साइड माइनस करना होता है, ठीक है ना। और इसके अंदर कैसे लिखा होगा, due to him due from him, हमने लेना है और देना भी है, क्वेश्चन में मेंशन होगा, ठीक है। तो इसका एडजस्टमेंट देखिए मैंने क्या सिंपल लिखा हुआ है, कॉमन डेट्स होगा तो less from lower amount debtor से और less from lower amount creditor से। समझ में आया किस लोअर की मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो ये कौन सा एडजस्टमेंट था हमारा, कॉमन डेट, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है और पूछा भी गया है, ठीक है।